तो जहें दोस्तो इस वीडियो में जानेंगे अगर आपके सेट पर कभी भी इस तरह पेज आये तो आप कैसे इस पेज से आप एक्जट हो पाएंगे पर आगर कभी भी set को on करने के बाद आपको इस तरह page मिलने के बाद कैसे आप इस page से exit होके normal mode पर आप set को on कर पाएंगी यह जो process मैं दिखा रहा हूँ realme की सभी model पर यह work करेगा तो फिलाल मैं कर रहा हूँ realme 995G पर तो दिखिए realme 995G पर तो require mode on होने के बाद कैसे आप require mode को exit कर पाएंगी अगर आपको require mode on करना है तो कैसे require mode को on कर पाएंगी इस वीडियो में हम लोग जानेगे तो देखिए पहले मिलता है English तो हम लोग को समझ में आता है English तो English को press करूंगा तो English press करने के बाद normal mode पर set को on करना है तो reboot पर press किजी उसके बाद ok पर press किजी इस तरह आपको normal mode पर set on हो जाएगा आगर आपको require mode on करना है तो set को पहले power off करना होगा power off होने के बाद पहले सेट को power off करना होगा, off करना होगा, off होने के बाद मिलेगा volume minus button को press करकी power button को press करना पड़ेगा इस तरह आपको volume minus button को press करकी power button को press करना होगा, जब on होगा तब power button को छोनना होगा और volume minus button को press करके रखने पड़ेगा तो दिखिए इस तर आपको required option आपके set पर on हो जाएगा volume minus बटन को प्रेस करके power बटन को प्रेस करना होगा तो इस पर आप English कर पहेंगे इधर से आप way of data कर पहेंगे way of data करने से आपका set पर जो इतने भी data है वो clear हो जाएगा और इधर से आप moment आपडेट कर सकती हो तो आगर यह वीडियो आपका help होआ है तो प्लीज इस वीडियो को एक like करके जनल को subscribe कर दिजिए thanks इस वीडियो को full watch करने के लिए